जयपुर से प्रकाशित अधिकांश समाचार पत्रों ने आनंदपाल के एनकाउंटर, संसद में बजट चर्चा, विधानसभा में हंगामे और नेपाल में हुए विमान हादसे की खबर को प्रमुखता से प्रकाशित किया है। दैनिक भास्कर ने आज आनंदपाल का एनकाउंटर करने वाले सात पुलिस अफसरों पर हत्या का केस चलेगा शीर्षक से खबर प्रकाशित करते हुए लिखा है कि एजीएम एसबीआई कोर्ट ने बुधवार को एसबीआई की क्लोजर रिपोर्ट खारिज कर दी। एनकाउंटर में शामिल चूरू एसपी सहित सात पुलिस अफसरों पर हत्या की धारा 302 के तहत केस चलाने की और जांच के निर्देश दिए। वहीं राजस्थान पत्रिका ने संसद में हुई आम बजट पर चर्चा की खबर को मुख्य पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार बजट पर चर्चा के दौरान दोनों सदनों में तीखी बहस हुई। विपक्ष ने भेदभाव का आरोप लगाकर वॉकआउट भी किया। वहीं राजस्थान पत्रिका ने विधानसभा सत्र के दौरान हुए हंगामे की खबर को भी प्रथम पृष्ठ पर जगह दी है। समाचार पत्र के अनुसार विधानसभा में प्रदेश के 30 लाख से अधिक उपभोक्ताओं को बिजली के बिल में राहत नहीं देने के मुद्दे को प्रश्नकाल के दौरान उठाया गया, जिस पर सत्ता पक्ष और विपक्ष में तीखी बहस भी हुई। इसके साथ ही प्रश्नकाल के दौरान ही सरिस्का में ही पिछली सरकार के दौरान किए गए जमीन आवंटन के मामले पर भी जमकर हंगामा किया गया। वहीं दैनिक भास्कर ने कारगिल विजय दिवस के अवसर पर शहीदों की शहादत को लेकर एक मार्मिक खबर प्रकाशित की गई है। सात साल बाद समझ आया कि पिता कारगिल शहीद तो गर्व हुआ, गम की आंखें उन्हें देखकर तक नहीं पाई। खबर प्रकाशित कर ऐसे बच्चों की कहानी प्रकाशित की गई है जिन्हें जन्म के काफी वर्ष बाद पता चला कि उनके पिता कारगिल में शहीद हुए थे। दैनिक नवज्योति ने राजस्थान सरकार और हुडको के बीच हुए एमओयू पर खबर प्रकाशित की है। खबर में बताया गया है कि एमओयू विकसित राजस्थान के लक्ष्यों की प्राप्ति में मील का पत्थर साबित होगा। साथ ही लिखा है कि जैसलमेर में 400 मेगावाट सौर ऊर्जा संयंत्र से अक्षय ऊर्जा उत्पादन होगा। समाचार पत्र पंजाब केसरी ने मुख्य पृष्ठ पर चंद्रयान एक की खोज की पुष्टि देश के लिए बड़ी उपलब्धि शीर्षक से खबर प्रकाशित की है। खबर में बताया गया है कि भारत ने चांद पर यंत्र भेजकर दुनिया को बताया कि चांद पर पानी है। अब चीन द्वारा चांद से लाए गए मिट्टी के नमूने से इसकी पुष्टि भी हो गई है। वहीं समाचार जगत ने नेपाल में हुए विमान हादसे की खबर को प्रमुख पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। विमान हादसे में एक विदेशी समेत 18 यात्री मारे गए, केवल एक पायलट ही जीवित बच पाया है।
राष्ट्रदूत ने सवाई माधोपुर विधायक डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा के एसओजी को आरएस रीट एसआई भर्ती परीक्षा में हुए पेपर लीक के सबूत सौंपने की खबर को प्रमुखता से प्रकाशित किया है। खबर के अनुसार किरोड़ीलाल मीणा ने आरोप लगाया है कि एसओजी के कई अधिकारियों के कारण पेपर लीक मामले का खुलासा नहीं हो पाया। वहीं अंग्रेजी समाचार पत्र इकोनॉमिक टाइम्स ने बजट से रोजगार पर पड़ने वाले सकारात्मक असर पर अध्ययन रिपोर्ट को प्रकाशित किया है। खबर के अनुसार हाल ही में जारी हुए बजट की योजनाओं के माध्यम से भारत में औद्योगिक मांग के अनुसार आगामी वर्षों में अधिक नौकरियां उपलब्ध होंगी। वहीं समाचार पत्र द्वारा इस विषय पर विशेषज्ञ की राय को भी प्रकाशित किया गया है। वहीं टाइम्स ऑफ इंडिया ने सुप्रीम कोर्ट की सेंट्रल एम्पावर कमेटी द्वारा सरिस्का टाइगर रिजर्व में निजी वाहनों के आवागमन पर लगाए गए प्रतिबंध की अनुशंसा की खबर को प्रकाशित किया है। खबर के अनुसार अगले वर्ष की 31 मार्च से 31 सरिस्का के तीनों गेट से वाहनों की एंट्री पर प्रतिबंध लगाया जाएगा। तो ये थी आज की जयपुर से प्रकाशित समाचार पत्रों की सुर्खियां।